22 जनवरी को अयोध्या में श्रीराम मंदिर में रामलला प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है। ऐसे में दुनिया भर से श्रीराम भक्त प्रभु के दर्शन करने के लिए अयोध्या धाम पहुंच रहे हैं। ताजनगरी वासियों ने केंद्र सरकार से सीधे अयोध्या के लिए फ्लाइट चलाने की मांग की है।
22 जनवरी को अयोध्या श्री राम मंदिर में रामलला प्रतिष्ठित हो चुके हैं। ऐसे में दुनिया भर से श्री राम के भक्त प्रभु के दर्शन के लिए अयोध्या धाम पहुंच रहे हैं। पर्यटन एवं होटल व्यवसायी अरुण डंग ने कहा कि मथुरा Agra ब्रज की धरती है। इस धरती पर भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ है। वहीं अवध अयोध्या नगरी में भगवान श्री राम का जन्म हुआ। इस लिहाज से इन दोनों क्षेत्रों की अगर कनेक्टिविटी बाय एयर हो जाए तो भक्तजनों को प्रभु श्री राम के दर्शन सुगम हो जाएंगे। अरुण डंग ने कहा कि केंद्र सरकार से खेरिया एयरपोर्ट से अयोध्या के लिए एयरबस चलाने की मांग की है।
Agra एक इस तरह का नगर है जिसके अंदर सांस्कृतिक पर्यटन भी है और धार्मिक पर्यटन का भी पुट है। ब्रज क्षेत्र का ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है और इसकी कनेक्टिविटीज़ जो हुआ है वो काफ़ी अपने आप में महत्व इसलिए रखती है कि हर चौथा आदमी जो भारत आता है विशुद्ध पर्यटक, वो Agra ज़रूर आना चाहता है।
मैं तो ये कहूँगा कि आज वास्तव में ये सही बात है कि बहुत ज़रूरी है एयर के एयर का जो कनेक्टिविटी है वो Agra से अयोध्या के लिए होने से बड़ी सुविधा होगी। एक तो सुविधा होगी Agra से बनारस तक हमें बहुत सुविधा मिल जाएगी। Agra बनारस पहले सुविधा ये थी, तो Agra से अयोध्या के लिए आज की स्थिति में Agra मथुरा जो साइड जितने भी बहुत सारे वो हैं जिनको ये सुविधा मिलेगी।
ताजनगरी से अयोध्या के लिए फ्लाइट चलाने की मांग को लेकर शू एक्सपोर्टर नारायण बहरानी का कहना था कि ताजनगरी के खेरिया एयरपोर्ट से अयोध्या के लिए कम से कम दो फ्लाइट चलें। इनमें से एक फ्लाइट राजकोट द्वारका से वाया Agra होकर चले, जिससे मथुरा के साथ द्वारका धाम अयोध्या से जुड़ जाएगा।
भगवान राम जी का प्रतिष्ठित मंदिर बन चुका है। रामलला की मूर्तियाँ विराजमान हो चुकी है। काफ़ी संख्या में लोग जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। Agra में भी काफ़ी आस्था है राम के प्रति, लेकिन डायरेक्ट कनेक्टिविटी ना होने की वजह से पर्यटक वहाँ पर जा नहीं पा रहे। Agra वासियों को दर्शन के लिए अभी थोड़ी मुश्किलात हो रही है।
अब देखना यह होगा कि सरकार ताजनगरी से अयोध्या के लिए कब तक फ्लाइट शुरू करती है। SeaNews के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।